दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों सीएससी से irctc से टिकट बुक कैसे किया जाता है। दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट बताऊंगा किस तरीके से टिकट बुक किया जाता है, क्या-क्या प्रोसेस है, कैसे लॉगिन करना है, क्या क्या है, सब कुछ बताऊंगा दोस्तों। तो हमारे साथ बने रहिए और चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बताना चाहूँगा irctc का रजिस्ट्रेशन जो लोग अभी तक नहीं किए हैं सीएससी से वो लोग कर लें। अगर उनको नहीं पता तो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा किस तरीके से इसमें प्रोसेस करना है, किस तरीके से आपको आईडी पासवर्ड मिलेगा। तो इस वीडियो में मैंने दोस्तों कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लिया, मेरे पास आईडी पासवर्ड आ गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से टिकट बुक किया जाता है। तो चलिए देखते हैं, सिस्टम पर मैं आपको दिखाता हूं किस तरीके से टिकट बुक किया जाता है। तो चलिए देखते हैं।
दोस्तों सीएससी से टिकट बुक करने के लिए सबसे पहले आपको डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन हो जाना है। तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों मैं लॉगिन हो चुका हूं। सबसे पहले जो करना है आपको दोस्तों, आपको देखना है आपके वॉलेट में कितना बैलेंस इस समय है और आपको कितने रुपए का टिकट बुक करना है। तो आप अपने वॉलेट में सबसे पहले पेमेंट मैनेज कर लीजिए। पेमेंट मैनेज करने के बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हो मेरे वॉलेट में पेमेंट ऑलरेडी है, मुझे एक हज़ार ही यूज़ करना है। तो इस हिसाब से आपको अपने वॉलेट में पेमेंट मैनेज करना है। उसके बाद में सर्विसेज पे जाना है, यहाँ आपको irctc टाइप करना है। तो आप लोग देख सकते हो irctc एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, एक रेलवे टिकट बुकिंग का ऑप्शन है। तो मुझे बुकिंग करना है तो इस पर मैं क्लिक करूंगा दोस्तों, रीडायरेक्ट करेगा ये irctc के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ से आपको लॉगिन करना है, इसको ओके करेंगे। यहाँ लॉगिन का आइकन आप लोग को दिख रहा है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको आईडी पासवर्ड आपको यहाँ डालना है, जो सीएससी से आपने ट्रेवल के लिए एजेंसी लिया है दोस्तों, उसमें आपको आईडी पासवर्ड मिलता है, तो वो आईडी पासवर्ड आपको यहाँ डाल लेना है। आईडी पासवर्ड कैसे मिलता है दोस्तों ये मैं अगली वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा, कंप्लीट वीडियो वीडियो बना दूंगा उसके लिए। तो दोस्तों आप लोग उस वीडियो को देखकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और आपको आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। तो चलिए इसको मैं लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने आईडी पासवर्ड अपना सेव करके रखा तो ऑटोमेटिक मेरा आईडी पासवर्ड आ गया है। आपको यहाँ कैप्चा डालना है तो मैं कैप्चा डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। मैंने लॉगिन कर दिया दोस्तों। अब इस तरीके से ये लॉगिन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है लॉगिन करने के लिए, कभी-कभी नेट स्लो हो जाता है तो थोड़ा सा टाइम ले लेता है, तो थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे। दोस्तों अगर कैप्चा डालने के बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। आपके आधार पर एक ओटीपी आता है दोस्तों। जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था दोस्तों तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला था उस पर ओटीपी नहीं जाएगा, ये इस बात को आपको हमेशा ख्याल रखना है। आधार नंबर के साथ में जो आपका मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पर या ईमेल आईडी पर आपको एक ओटीपी जाएगा लॉगिन करने के लिए। तो आपको सबसे पहले यहाँ ओटीपी डालकर सबमिट ओटीपी करेंगे, तब आप इसमें लॉगिन हो पाएंगे, अदरवाइज लॉगिन नहीं हो पाएंगे। तो मेरे पास ओटीपी आ गया, मैं उसको ओटीपी डाल देता हूँ। इसको मैं सबमिट ओटीपी करूँगा दोस्तों, तो इस पर मैं लॉगिन हो जाऊँगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैं लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ मेरा नाम शो कर रहा है, एजेंट आईडी है दोस्तों ये। सबसे पहले आपको जो स्टेशन से स्टेशन तक आपको टिकट बुक करना है वो स्टेशन आपको डालना है। मैं यहाँ डालूंगा।
उसके बाद में दोस्तों डेट यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, तो मैं डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में सर्च करेंगे तो दोस्तों अगर अवेलेबल होगा तो यहाँ शो करेगा, आप लोग देख सकते हो। मुझे इस डेट में 24 फरवरी को मुझे बुक करना है सेकंड सीटिंग वाला, तो इसको आप लोग देख सकते हो ये अवेलेबल है एक सौ इक्यासी सीट। बुक नाउ इसको सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में बुक नाउ पर क्लिक करेंगे, I agree पर फिर से क्लिक कर देंगे। उसके बाद में इंफॉर्मेशन मांगेगा दोस्तों, पैसेंजर का डिटेल मांगेगा, यहाँ आपको पैसेंजर का डिटेल देना है तो मैं डाल देता हूँ। अगर पैसेंजर का दोस्तों नाम बड़ा है तो फर्स्ट नाम डाल दीजिए, उसके बाद में फिर शॉर्टकट उसका फर्स्ट का जो लेटर है वो आप डाल दीजिए, वो एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ आपको उसका एज डालना है तो एज मैं यहाँ डाल देता हूँ। जेंडर आपको सेलेक्ट करना है तो मैं मेल कर देता हूँ। अगर आपको कोई सीट चाहिए तो यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो, मैं रहने देता हूँ। दूसरा पैसेंजर क्लिक करने के लिए दोस्तों अगर इसमें डालना है और पैसेंजर ऐड करना है तो ऐड पैसेंजर पर क्लिक करेंगे, दूसरा ऑप्शन आ जाएगा, उसमें भी पैसेंजर का नाम डालेंगे। तो चलिए फिर से डाल देते हैं। उसके बाद में दोस्तों एज डालेंगे, यहाँ एज डाल देंगे। उसके बाद में जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल या फीमेल, मैंने मेल कर दिया। दोस्तों एक चीज़ आपको ख्याल रखना है, तो दोस्तों जो आप टिकट बुक करते हैं तो पहले जो अपडेट से पहले दोस्तों आप पैसेंजर का Mobile नंबर डालने का ऑप्शन होता था, लेकिन अब Mobile नंबर चेंज करने का ऑप्शन नहीं होता। इसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि अगर आप एजेंट आईडी से टिकट बुक करते हैं और कस्टमर अगर बाई मिस्टेक अगर वो टिकट कैंसिल करवाना चाहता है तो जो Mobile नंबर उसने दिया था उसी Mobile नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तभी आपका पेमेंट रिफंड होगा, अदरवाइज रिफंड नहीं होगा। तो अगली वीडियो में मैं बताऊंगा दोस्तों ये इतना अच्छा सर्विस क्यों दिया है IRCTC ने, हमारे लिए बहुत ही अच्छा सर्विस है। भले ही कस्टमर के Mobile पे दोस्तों ये मैसेज ना जाए, लेकिन दोस्तों रिफंड करवाने के मामले में ये बहुत ही अच्छा सिस्टम है। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर अब आ गया है दोस्तों। यहाँ यहाँ डेस्टिनेशन का एड्रेस डालेंगे दोस्तों, तो चलिए मैं डाल देता हूँ। यहाँ पिन कोड डालेंगे, स्टेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पोस्ट ऑफिस आपको सिर्फ सेलेक्ट करना है। इसको टर्म एंड कंडीशन को दोस्तों अलाउ करना है, मतलब इंश्योरेंस आपको लेना है। उसके बाद में कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों इसका प्रीव्यू ओपन हो जाएगा, आपको अच्छे तरीके से देख लेना है। टोटल फेयर इसका जो है दोस्तों आठ सौ अट्ठासी रुपये आएगा मुझे। और जो मैंने नाम डाला है वो सब कुछ आपको देख लेना है, डेट भी आपको देख लेना है, कहाँ से कहाँ तक आप टिकट बुक कर रहे हैं वो भी देख लेना है। उसके बाद में फिर से यहाँ आपको कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद में दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक करना है। पेमेंट पेज पर आएगा दोस्तों, तो इसमें बहुत लोगों को पेमेंट नहीं कर पाते हैं, तो उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि दोस्तों उनको समझ ही नहीं आता कि पेमेंट किस तरीके से करना है। पे एंड बुक नाउ पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से ये ऑप्शन देगा, प्लीज़ पेमेंट सेलेक्ट पेज, तो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ R D S U R L का एक ऑप्शन है, यहाँ आप लोग देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ भी एक ऑप्शन ओपन होता है, ये अच्छे तरीके से ओपन नहीं होता है, अपडेट में थोड़ा सा दिक्कत है, ये अच्छे तरीके से ओपन होने लगेगा, लेकिन आपको यहाँ सेलेक्ट करना होगा। Rail C S C R D S P G icon पर क्लिक करना है आपको। अब उसके बाद में दोस्तों पे एंड बुक पर क्लिक करेंगे तो पेमेंट पेज पर आपको ये रीडायरेक्ट कर देगा। तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों पेमेंट पेज पर मैं आ गया हूँ। यहाँ आपको सी एस सी I D अपना डालना है। उसके बाद में दोस्तों जो आपका लॉगिन पासवर्ड है वो आपको यहाँ डालना है। उसके बाद में दोस्तों आपको वॉलेट का पिन डालना है। उसके बाद में दोस्तों वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। पेमेंट ये ऑटोमेटिक सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद में टिकट आपका जनरेट हो जाएगा। तो आप लोग दोस्त दोस्तों देख सकते हो टिकट जनरेट हो गया है। इसको प्रिंट कैसे करना है तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से है। पहले में प्रिंट करने का ऑप्शन दूसरा था, लेकिन अब सिस्टम बदल गया है, तो प्रिंट करने का ऑप्शन आप लोग यहाँ देख सकते हो। यहाँ प्रिंटर का एक आइकन शो कर रहा है, इस पर आपको आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में दोस्तों प्रिंट का प्रीव्यू ओपन हो जाएगा, यहाँ से इसको प्रिंट यहाँ से कर सकते हो। अगर आपको प्रिंट करना है दोस्तों तो प्रिंटर सेलेक्ट करके आप इसको प्रिंट कर सकते हो, या इसको मैं पीडीएफ में सेव कर लूँगा। तीन पेज में दोस्तों ये है, तो मैं सिर्फ इसका फर्स्ट पेज सेव करूँगा, अदरवाइज मुझे ज़रूरत नहीं है। तो सेव पर क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप सेलेक्ट करके इसका कोई नाम दे देता हूँ, इसको मैंने सेव कर दिया। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कितना आसान है सीएससी से टिकट बुक करना। सबसे बड़ी बात दोस्तों इसमें अगर आप एजेंट आईडी से टिकट बुक करते हैं तो आप लोग यहाँ देख सकते हो, यहाँ सब कुछ आपको आता है, आपका नाम, आपका address, email ID, mobile number. Agent का यही फायदा होता है दोस्तों, आप अनलिमिटेड टिकट इससे बुक कर सकते हो। आपका यहाँ ब्रांड भी आ जाता है, किस कंपनी से आपने ये एजेंट आईडी लिया है, आपका नाम भी आ जाता है टिकट पे, आपका मोबाइल नंबर भी आ जाता है, ईमेल आईडी भी आ जाता है। तो इससे और कस्टमर बनने की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों, और काम करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर आप इंडिविजुअल आईडी से बनाते हैं, सेल्फ आईडी से, तो उससे पाँच छः टिकट ही बुक कर पाते हैं, लेकिन उसमें रिस्क भी होता है क्योंकि उसमें अपना टिकट बनाना होता है। ये बिजनेस के लिए है दोस्तों एजेंट आईडी, तो एजेंट आईडी सबको ले लेना चाहिए जिसके पास सीएससी आईडी है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों के समझ में आ गया होगा किस तरीके से सीएससी से टिकट बुक किया जाता है।